पिछले तीस सालों से जवीरी बजार में इडर वाले महाशंकर महराज की होटेल टॉप क्लास चलती आ रही है रोज जम के धंदा होता है लेकिन फिर भी जिंदिकी में उन्होंने हिसाब का चौपड़ा नहीं रखा शाम को जब पैसे घटे होते हैं तो उसमें से दूसरी सुभा सबजी वाले दूद वाले सबका हिसाब चुपता कर देते हैं अब एक दिन उनका सीए हुआ बेटा जैसे दुकान में खोचा उसने सब देखा और तुरंद बोला पापा ये कैसा धंदा चला रहे हो आप मैं सीए हूँ और आप पता कैसे चलेगा कि मुनाफ़ा कितना हुआ घटा कितना पिता ने जवाब दिया देख बेटा देश यानि गाउं से जब मुंबई पहली बार आये थे ना तो पहनी हुई धोती थी मेरे पास अब तेरा भाई डॉक्टर है तेरी बहन वकील बन चुकी है तो सी है बहुएं जो करना चाहती है कर रही हैं उनके लिए घहने भी है और रहने के लिए हमारे नाम पे अपना घर भी है अब इस सब में से मेरी धोती की कीमत माइनस कर दे ना तो सब मुनाफ़ा ही मुनाफ़ा है अर्थात पैसे को दिमाग में जगा दे दिल में नहीं और जादा लोग वैसे पैसे खर्च करते हैं जो उन्होंने कभी कवाए नी वो चीज़े खरीदते हैं जो उने को भी चाहिए ही नी और उन्हें एंप्रेस करने में लगे रहते हैं जिने वो जीवन में पसंद भी नहीं करते हैं समझ रहे हैं ना सलाम दुआ वानकम प्रणाम सत्रीकार किम्छो सारूच है अम्दवादा कोई मारूच है